हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, अपना कार्य कर रहे होंगे। चलिए आज हम करेंगे SCERT द्वारा दी गई वर्कशीट दिनांक 25 मार्च 2022, क्रमांक संख्या 54 आज की कार्यपत्रिका कक्षा Nursery की है। यहाँ पर ए बी सी आपका जो भी सेक्शन हो बच्चों लिख लीजिएगा। यहाँ पे विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे शिक्षक और शिक्षिका का नाम। अगर बच्चों आपको लिखना आता है तो अच्छी बात है, नहीं तो घर में किसी बड़े की सहायता से लिखवा लीजिएगा, वो आपकी मदद करेंगे। तो चलिए बच्चों देख लेते हैं क्या दिया गया है वर्कशीट में। Hello kids, hope of hope all of you are doing good. Hello बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। Part 1, come let's listen to a story Dugu's day out. चलिए बच्चों एक कहानी सुनते हैं डुगू's डे आउट की। Dugu's Dugu the duck visited his friend Dora the deer at his house. और जो डुगू कौन है? एक डक। वो कहाँ गई थी? अपने दोस्त हिरन डोरा, जो डोरा थी जो एक हिरन है, उसके घर गई। Dora's open the door. Dora ने डोर दरवाजे खोले। Dubby the dog is also sitting at the desk. और जो डबी डॉग था वह पहले से ही एक डेस्क पर बैठा हुआ था। दे वो डेस्क पर बैठा हुआ था। Dugu say let's play the drum and dance. Dugu ने कहा कि चलो ड्रम बजाते हैं और डांस करते हैं। After dancing the three friends start playing with the doll. और डांस करने के बाद, जब डांस हो गया तो डांस करने के बाद तीनों दोस्त डॉल से खेलने लगे। At night everyone sit together and has dinner. और सभी जो तीनों दोस्त थे एक साथ बैठे और साथ में डिनर किया। ये बच्चों रात के खाने को डिनर कहते हैं। After the after this Dugu's goes back to his house. और इसके बाद वह अपने घर चला गया डुगूस। चलिए यहाँ पे देखिए बच्चों कौन कौन से वर्ड आए हैं। यहाँ पे डुगू, डक और यहाँ पे डोरा, डियर और यहाँ पे डोर और यहाँ पे देखिए डबी और डॉग, ड्रम, डॉल और डांस, डांसिंग और यहाँ पे डेस्क और यहाँ पे डिनर। तो ये सब वर्ड आए हैं।
चलिए आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। Part two, hope you have enjoy the story. Come let's recall its and answer the question given below. आशा करते हैं कि बच्चों आपने ये स्टोरी को एंजॉय किया होगा, मज़ा लिया होगा। चलिए इससे, इस कहानी से संबंधित कुछ प्रश्न करते हैं बच्चों। क्या दिया गया वो प्रश्न देख लेते हैं। First, who is Dugu? Dugu कौन था? डुगू एक डक था। Who opens the door? Dora the deer. किसने खोला था डोर? ये दरवाज़ा किसने खोला था? डोरा जो एक हिरन, उसने दरवाज़ा खोला था। Where is Dubby sitting? At the desk. और डबी कहाँ बैठा हुआ था? डबी डेस्क पर बैठा हुआ था। What do they play with? Drum and doll. वो किससे खेल रहे थे? ड्रम और डॉल से। तो चलिए बच्चों, can you tell me the first sound of this word? Right, the first sound is D. D किसका आया बच्चों? पहला साउंड कौन सा आया था? डी। डी फॉर, यहाँ पे देखिए, D for Dugu, duck, Dora, deer, dance, desk, dog, Dubby, door, doll, dinner. और ये सब जो आए थे वो किससे शुरू हो रहे थे बच्चों? यहाँ पे ड्रम, ये देखिए ड्रम भी है, तो ये सब डी से शुरू हो रहे थे। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। Part three, come let's circle the picture which are starting from the sound of letter D. D से शुरू होने वाले चित्र पे हमको बच्चों सर्कल करना है पिक्चर पे। तो चलिए सर्कल करते हैं। तो डी से कौन कौन से होते हैं यहाँ पे देख लेते हैं। D for dolphin, D for donkey, D for doctor, D for donut और D for dice, D for dinosaur. यहाँ पे डायनासोर है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से हैं। D for dolphin, D for doctor, D for donuts, D for donkey, D for dinosaur और डी फॉर डाइस। चलिए आगे देखते हैं बच्चों आगे क्या दिया हुआ है। Part four, let's make a duck with the help of cotton pasting just like I did. यहाँ पे देखिए बच्चों डक की पिक्चर दी गई है, इस पे आपको कॉटन चिपकाने हैं, यानी रुई, रुई को गोल गोल बना बना के आप चिपकाइए। यहाँ देखिए मैंने इस तरह से बनाए हैं, आप भी बनाइएगा, अच्छा बनेगा और सुंदर लगेगा। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों को लेटर डी की पहचान कराने के लिए लेटर डी से शुरू होने वाले शब्दों के नाम का अभ्यास कराया जा सकता है, जैसे द्वार, डैडी और dustbin etcetera. Drawer drawer, daddy, dustbin etcetera. आज का कोविड का मैसेज है कि जब भी बाहर निकले बच्चों मास्क ज़रूर लगाएं। कोरोना को हराना है तो हमें मास्क लगाना है। उम्मीद करते हैं कि मेरी वर्कशीट आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई है बच्चों। पसंद आई तो लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर कर दें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वर्कशीट के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें। Bye bye.